नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में और आज हम बात करने वाले हैं NCERT मॉडिफाइड सिलेबस। NCERT ने रिसेंटली जो है Mughal Empire के चैप्टर को हिस्ट्री बुक से, ट्वेल्थ क्लास के हिस्ट्री बुक से जो है रिमूव करने का फैसला किया है और इसके ऊपर फिर काफ़ी सारे जो है विवाद छिड़ गए हैं। तो फिर खुद NCERT के निर्देशक आए और उन्होंने इस विवाद को शांत करने का प्रयास किया। क्या है पूरा विवाद, क्यों ये विवाद उलझा है, जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो साल 2022 में जो है NCERT ने कहा था कि हम सोच रहे हैं कि अपने सिलेबस को कम किया जाए। तो इसी के बीच जो है NCERT ने जो है ट्वेल्थ क्लास की हिस्ट्री बुक में जो है Mughal Empire को रिमूव्ड किया है। ऐसी बात नहीं है कि Mughal Empire ही रिमूव्ड किया गया है, और भी बुक में चैप्टर रिमूव्ड किए गए हैं। तो National Council of Education Research and Training ने जो है हर एक बुक में जो कुछ ना कुछ बदलाव किया है और ट्वेल्थ क्लास के हिस्ट्री बुक में जो है Mughal Empire के चैप्टर को जो है वो हटा दिया गया है। उसके कुछ पार्ट को हटाया गया है, ना कि पूरा चैप्टर हटाया गया है। दूसरी बात कि NCERT के तर्ज पे ना पूरा जो और अदर बोर्ड है ना वो इन्हीं को देखते हुए कार्य करता है। तो जैसी NCERT ने कुछ बदलाव किए तो यूपी बोर्ड ने भी कहा कि हम NCERT के तर्ज पर हम भी इन चैप्टरों को अपने सिलेबस से हटाएंगे और इन्हीं को देखते हुए पूरा बोर्ड काम करता है। तो कहीं ना कहीं अब पूरे सिलेबस जो है बोर्ड की, हर एक बोर्ड की सिलेबस में कुछ ना कुछ परिवर्तन हम देखने को मिल सकता है। तो क्लास ट्वेल्थ की जो हिस्ट्री की बुक है ना दूसरी, यानी themes of Indian history part two में, उसमें जो चैप्टर है मुगल राजाओं से संबंधित, साथ में मुगल कोर्ट से संबंधित सोलहवीं और सत्रहवीं सेंचुरी को जो है वो रिमूव्ड कर दिया गया है। यानी इसके अंतर्गत NCERT खुद आई और उन्होंने कहा कि हमने महसूस किया कि राजाओं के बारे में जानकारी देने के बजाय मुगलों के बेहतर कामों के बारे में बच्चों को जानकारी देंगे तो अच्छी समझ बनेगी। तो इन्होंने जो है ये रिमूव्ड कर दिया है दो चैप्टर को। जो पूरा विवाद है कि पूरा Mughal Empire को रिमूव्ड किया है तो ये गलत है। ऐसी बात नहीं है कि NCERT ने हिस्ट्री में ही परिवर्तन किया। NCERT ने जो है हिंदी के कुछ पोयम और पैराग्राफ्स में बदले हैं। साथ में साथ पॉलिटी की जो बुक है उसमें द कोल्ड वॉर जो है एरा जो है वो ख़त्म किया गया है। अमेरिकन वाला चैप्टर भी रिमूव्ड किया गया है। तो एनसी विवाद जो है वो है खासकर Mughal Empire के चैप्टर को लेकर। Mughal Empire को चैप्टर को लेकर विवाद है, जिसके ऊपर इन्होंने खुद प्रतिक्रिया दी कि हमने जो है एक विशेषज्ञों की टीम बनाई थी जिसमें देखा गया कि बच्चों के ऊपर जो है ना वो पढ़ाई का जो बोझ है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। पढ़ाई का जो बोझ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और इसको कम करने के लिए हमने 2022 में ही कहा था कि छठी से लेके बारहवीं तक की NCERT में ना कुछ ना कुछ हम परिवर्तन करेंगे और उसी परिवर्तन को उन्होंने जारी रखा और इसके ऊपर एक विशेषज्ञों की समिति बनी थी और उन्होंने सिफारिश करी इन इन चैप्टरों में बदलाव करने के लिए और उसी पार्ट का एक हिस्सा है बारहवीं की इतिहास की बुक का दूसरे पार्ट में जो Mughal Empire है उसको हटाना, क्योंकि विशेषज्ञों की टीम ने बताया कि Mughal Empire के राजाओं के बारे में जानकारी से बढ़िया है उनके कामों के बारे में जानकारी देना कि वो कैसे कृषि नीति पर कार्य करते थे, वो कैसे अपने प्रशासन को चलाते थे, इस पर जानकारी देना ज़्यादा बेहतर है बल्कि राजाओं के बारे में जानकारी देने से। तो ये जो पूरा विवाद था इसको खुद जो है NCERT के निर्देशक आए और उन्होंने पूरे विवाद को शांत करने का प्रयास किया और ये जो है ना इसी सीजन से 2023-24 के सीजन से लागू हो जाएगा। इसी वर्ष से जो है ये सारे बदलाव जो है लागू हो जाएंगे और NCERT ने बड़े दिनों के बाद अपने सिलेबस को मॉडिफाई किया है, सिलेबस में परिवर्तन किया है।